अवी मुक्तिश्वरानन जी बाराज इस वक्त हमारे साथ जुट चुके हैं आप शंकराचारे हैं जोतिश पीठ के आपका बहुत स्वागत है शंकराचारी जी और मेरा पहला सवाल आपसे यही है जिस तरह के हालात बने वे हैं सबसे पहली प्रार्थ मिक्ता सरकार की क्या हो भी चाहिए जो शिमर्ट को बचाने के लिए हैं देखे सबसे पहली कोशिश होनी चाहिए कि लोगों के बीतर विश्वास बरा जाएं उनको इस बात का वरोसा हो कि कोई है जो हमारे लिए सोच रहा है जो सक्षम है हमारे प्राणों की रक्षा कर देगा और जीवन भर की कम हमाई लगा करके जो हमने घर मकान दुकान बनाया है अगर यह तूट भी जाएगा तो इसके बरपाई हमारी हो जाएगी इस बात का भरोसा अगर सरकार दिला देती है तो लोगों को बहुत रहात मिलेगी भरपाई करने के लिए या इसकी जो मांग है उसको लेकर भी अलग अगर चारे पीठे अलग-अलग हिस्सों में अब लोग पूझा पाठ के लिए जाते हैं अगर जो शिमत में इस तरह के हालात पैदा हो गए हैं तो इसके लिए जिम्मेदारी की तो बात यह है कि तए होने ही चाहिए अपने देश में तो जिम्मेदारियां तय नहीं होती ह हैं कि वल नाम पूझ लिया जाता है और कोई लोग कह भी देते हैं लेकिन हमारा यह कहना है कि यह बहुत की कठिन समय है जिम्मेदारी तय करने का समय बात कर रखा जाए अभी तो पुनरवास बचाओ और लोगों के मन में भरोसा स्थापित करने की कोशिश होनी चाहिए ऐसे में जो जादा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है जिसको लेकर कॉंग्रेस पार्टी भी सवाल खड़ी कर रही है कि आपको भी लगता है कि जादा कंस्ट्रक्शन के बज़े से बहां पर हालात खराब हो रहे हैं और इस पर रोक लगनी चाहिए अब ये प्रस्न ऐसा है जो उतर ही है सच बात यही है कि पहाडों में प्रकृति बस्ती है और हमने प्रकृति के साथ खूब छेड़ शाड़ की है इतनी छेड़ शाड़ कि जैसे कोई किसी को उकसाने के लिए करे तो जब हम इतनी छेड़ शाड़ प्रकृति के साथ कर रह हैं तो उसमें भी तो प्रभाव पड़ेगा आप बताईए 1976 में जब हुकम पाया था और जब वहाँ पर भूदसाओ आदी कटनाया हुई थी तभी मिश्रा कमेटी बने लिए थी बलकुल और मिश्रा जी वहाँ पर कमिश्टर के रूप में तैनाथ थे उनको वहाँ का परया है इसके नीचे इसका आधार बहुत ही कमजोर है अगर कुछ शेड़ शाड की गई पविशे में तो बहुत बुरे परिणाम होंगे लेकिन इन सब को देखते हुए भी परियोजना बना दी गई और जो शिमठ के नीचे से ब्लास्टिंग पर ब्लास्टिंग सुरू हो गई बिल्कुल और सडक का भी काम उसी तरह से चल रहा है एक साथ कई बिशपोट किये जा रहे हैं तो यह जो शेड़शार की जा रही है एक तरह से उक्षाया जा रहा है प्रक्रती को तो प्रक्रती अपना रूप तो दिखाने ही वाली है तो निश्चित रूप से यह प्रसन अपने आप में जबाब है सरकार में नज़र आती है आपको अब आपने प्रस्न में ही कह दिया कि दोनों पार्टियों की सरकारे रही अगर दोनों पार्टियों की सरकारे रही तो दोनों पार्टियों ने जो कुछ है वहाँ पर हो रहा है उसको आगे बढ़ाया तो विकास कौन मना करता है कि विकास ना हो विकास तो एक सतत परक्रिया है प्रदेख विक्ति अपने आप विक्सित हो रहा है एक बच्चा चोटा सा पैदा होता है फिर धीरे पढ़ता है उसके विद्धी का विकास होता है उसके बल का विकास होता है उसके शरीर का विकास होता है उसके मन मस्तिश का विकास होता है और उसके अगल जो बहुत तिकता है उसमें भी विकास परिलक्षित होता ही है होना ही है वो तो लेकिन वो विकास उसी रूप में होना चाहिए जैसे शरीर क्रमशह तिल-तिल करके बढ़ता है और एक दिन बहुत परिश्ट दिखाई देने में जाता है। इसी तरह कर विकास किया जाना चाहिए। यह नहीं कि रातो रात हम खींच करके तान करके बच्चे को बढ़ा कर देंगे। आप चाहते हैं कि विकास हम करें, और हम विकास पुरुष कहे जाएं। कि नेताजी चाहते हैं कि जल्दी काम हो। और इसलिए वो अंधादून्द काम सुरू करते हैं और अंधा दून्द काम करने में यह सब समस्याएं हो जाती है। तो अब तो कम से कम ये समय आ गया कि हम लोग ये तहे करें कि हमें जो शिमत चाहिए कि उसके नेचे जार ही सुरंग चाहिए